नमस्कार, मैं अजय कुमार। कोई भी व्यक्ति जो भारत की चुनावी राजनीति में तनिक भी दिलचस्पी लेता है, उससे अगर आप अमेठी और रायबरेली के बारे में पूछेंगे तो उसके दिमाग में पहला ख्याल गांधी परिवार का ही आएगा। अमेठी और रायबरेली उत्तर प्रदेश के केवल दो संसदीय निर्वाचन क्षेत्र ही नहीं हैं, बल्कि भारत की चुनावी राजनीति के इतिहास में गांधी परिवार और कांग्रेस के पहचान का अभिन्न हिस्सा भी रहे हैं। इसीलिए जब से लोकसभा चुनाव साल 2024 की शुरुआत हुई है, तब से यह सवाल राजनीतिक गलियारों में लगातार पूछी जा रही है कि कांग्रेस अमेठी और रायबरेली से अपने उम्मीदवारों की घोषणा क्यों नहीं कर रही है। क्या अमेठी और रायबरेली से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी चुनाव लड़ेंगे या नहीं? चुनावी राजनीति में अगर सांसद का मतलब यह समझा जाता कि सांसद अमुक संसदीय निर्वाचन क्षेत्र के लोगों के बीच का नागरिक होगा, वह स्थानीय नागरिक होगा जिस पर अमुक निर्वाचन क्षेत्र के लोग अपना जनप्रतिनिधि होने का भरोसा जताएंगे, तब तो अमेठी और रायबरेली से कौन चुनाव लड़ता है इस पर ज्यादा चर्चा नहीं होती। चर्चा इस बात पर होती कि वहां के मुद्दे क्या हैं, उन मुद्दों को सबसे प्रभावी तरीके से कौन व्यक्ति, कौन सा जनप्रतिनिधि, कौन सा स्थानीय जनप्रतिनिधि उठा सकता है। चुनावी राजनीति का मिजाज लोगों के बीच जो धारणाएं बनी होती हैं उसी से तय की जाती है। इसीलिए अमेठी और रायबरेली से स्मृति ईरानी, राहुल गांधी और प्रियंका गांधी की लड़ाई अहम हो जाती है, ना कि स्थानीय मुद्दे और स्थानीय जनप्रतिनिधि की काबिलियत। इसलिए नरेंद्र मोदी का रिश्ता भले ही गुजरात से हो, मगर वह खुद को हिंदू हृदय सम्राट पेश करने के लिए बनारस से चुनाव लड़ते हैं। इस वैचारिक किस्म की बात के बाद अब इस बात पर बात करते हैं कि कांग्रेस के निर्णय मंडली ने अब तक अमेठी और रायबरेली निर्वाचन क्षेत्र के लिए अपने उम्मीदवारों की घोषणा क्यों नहीं की है। पांचवें चरण में 20 मई को अमेठी और रायबरेली में चुनाव होना तय है। 3 मई नामांकन की अंतिम तारीख है, मगर अब तक यह पता नहीं चला है कि अमेठी और रायबरेली से कौन चुनाव लड़ेगा। राहुल गांधी केरल के वायनाड सीट से लड़ रहे हैं, वहां भी चुनाव हो चुका है। amethi loksabha seat से भाजपा की तरफ से स्मृति ईरानी ने अपना नामांकन दाखिल कर दिया है। वह खुलकर राहुल गांधी को चुनौती दे रही हैं। केवल अमेठी सीट के लिए भाजपा की तरफ से मैं अमेठी बोल रही हूं नाम से विशेष प्रचार हो रहा है। इस तरह का प्रचार किसी और सीट से नहीं हो रहा है। स्मृति ईरानी कह रही हैं कि राहुल गांधी अमेठी की तरफ से 15 साल सांसद की कुर्सी पर बैठे रहे, मगर क्या राहुल गांधी को लगता है कि अमेठी के लोग उनके प्रति वफादार हैं? अगर वफादार हैं तो वह आकर के चुनाव क्यों नहीं लड़ते हैं? अगर वफादार नहीं हैं तो इसका मतलब है कि जिन्होंने 15 साल तक राहुल गांधी को संसद में भेजा वह उनके लिए गद्दार हो गए हैं। ज्यादातर चुनावी पंडित तो यह कह रहे हैं कि अगर राहुल गांधी अमेठी से चुनाव नहीं लड़ने का फैसला लेते हैं तो यह लोकसभा चुनाव 2024 के नतीजों से पहले ही कांग्रेस ने हार मान लिया है, इस तरह का फैसला माना जाएगा। यह कहने के पीछे क्या कारण है, इसे तसल्ली से जानने से पहले थोड़ा अमेठी और रायबरेली का राजनीतिक इतिहास जान लेते हैं। साल 1967 में अमेठी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र बनाया गया था। उत्तर प्रदेश विधानसभा की 4 सीटें amethi loksabha seat के भीतर आती हैं।
साल 2011 की जनगणना के मुताबिक अमेठी लोकसभा क्षेत्र की कुल आबादी तकरीबन अट्ठारह लाख सड़सठ हजार की है। आबादी में तकरीबन 25 प्रतिशत हिस्सेदारी अनुसूचित जाति की है। इस इलाके की साक्षरता दर तकरीबन उनहत्तर प्रतिशत की है। जब से अमेठी लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र बना है तब से लेकर के साल 2019 तक अमेठी से सांसद के तौर पर गांधी परिवार का सदस्य ही निर्वाचित होते आ रहा था। साल 2019 से पहले केवल दो बार साल 1977 के चुनाव में और साल उन्नीस के चुनाव में अमेठी से सांसद के तौर पर कांग्रेस और गांधी परिवार के अलावा कोई और चुना गया है। राजीव गांधी साल 1981 से लेकर के उन्नीस सौ इक्यानवे तक अमेठी से सांसद बनकर लोकसभा में तब तक बम्पर वोटों के साथ पहुंचते रहे जब तक उनकी हत्या नहीं कर दी गई। इस दौरान एक बार संजय गांधी की पत्नी मेनका गांधी ने राजीव गांधी को अमेठी में निर्दलीय सदस्य के तौर पर चुनौती दी, मगर मेनका गांधी साल उन्नीस सौ चौरासी का वह चुनाव तकरीबन तीन लाख वोटों से हार गई थी। जानकार बताते हैं कि राजीव गांधी अमेठी से बहुत लंबे समय तक चुनाव जीतते रहे हैं। अमेठी की किस्मत अच्छी रही कि अमेठी का सांसद ही भारत का प्रधानमंत्री बन रहा था। राजीव गांधी के कार्यकाल में अमेठी की बुनियादी ढांचे में बहुत अहम सुधार किए गए। राजीव गांधी की कुछ योजनाएं थीं, संजय गांधी की कुछ योजनाएं थीं, उन योजनाओं को राजीव गांधी ने अमेठी में जमीन पर उतारा। साल 1980 में जगदीशपुर इंडस्ट्रियल एस्टेट का डेवलपमेंट किया गया, जहां कई तरह के भारी उद्योग और कल कारखाने स्थापित किए गए। साल 1982 में संजय गांधी मेमोरियल हॉस्पिटल की स्थापना की गई। साल उन्नीस सौ चौरासी में Indira Gandhi national aviation academy की स्थापना की गई। लखनऊ और बनारस के साथ अमेठी को जोड़ने वाले रास्तों को बेहतर किया गया। बहुत बड़े क्षेत्रफल में बंजर जमीन फैली हुई थी, उन्हें अनाज पैदा करने लायक बनाया गया। राजीव गांधी की हत्या के बाद केवल एक बार साल 1999 में Sonia Gandhi अमेठी से जीतकर सांसद पहुंची थी। उसके बाद Sonia Gandhi ने रायबरेली का रुख कर लिया। साल 2004 से लेकर के 2014 के बीच अमेठी से लगातार राहुल गांधी ने सांसद का चुनाव जीता है। साल 2004 में राहुल गांधी ने यहां से दो लाख नौ हजार के वोट के अंतर से चुनाव जीता था। साल 2009 में राहुल गांधी ने अमेठी से तीन लाख वोट के अंतर से चुनाव जीता था। साल 2014 में नरेंद्र मोदी की लहर के बावजूद राहुल गांधी तकरीबन एक लाख वोट के अंतर से भाजपा की Smriti irani को चुनाव हराने में कामयाब रहे थे, मगर साल 2019 में राहुल गांधी Smriti irani से चुनाव हार गए। साल 2004 से लेकर के साल 2014 के बीच यानी 10 सालों के दौरान केंद्र में केवल कांग्रेस की सरकार नहीं थी, बल्कि कांग्रेस की सहयोगी संगठनों के साथ मिलीजुली यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस यानी यूपीए की सरकार थी।
मतलब राजीव गांधी जब अमेठी से चुनाव जीतकर जा रहे थे तब वह भारत के प्रधानमंत्री बन रहे थे, मगर जब राहुल गांधी अमेठी से चुनाव जीतकर जा रहे थे तब वह भारत के प्रधानमंत्री नहीं बन रहे थे। यह बात गौर करने लायक है। साथ में सरकार भी केवल कांग्रेस की नहीं थी बल्कि मिलीजुली सरकार थी। इसीलिए राहुल गांधी के सांसद रहते हुए अमेठी को लेकर के कई सारे प्रोजेक्ट की घोषणाएं तो हुई, मगर उनमें से ज्यादातर सरकार मंजूरी न मिलने की वजह से बीच मझधार में ही फंसी रही। साल 2014 के बाद नरेंद्र मोदी का दौर शुरू हुआ। कांग्रेस ने आरोप लगाया कि अमेठी में जितने भी प्रोजेक्ट की घोषणाएं हुई थी उन प्रोजेक्ट को बंद किया जा रहा है या अमेठी से बाहर ले जाया जा रहा है। एक तरह से कहा जाए तो नरेंद्र मोदी ने वही करना शुरू किया जिसके लिए वह जाने जाते हैं, यानी कि विपक्ष को पूरी तरह से नेस्तानाबूद कर दो। साल 2017 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले मोदी सरकार ने अमेठी में 702 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट की घोषणा की। भारतीय जनता पार्टी ने साल 2017 का विधानसभा चुनाव जबरदस्त बहुमत से जीत लिया और अमेठी के जिन इलाकों में कांग्रेस और गांधी परिवार का दबदबा हुआ करता था वहां पर गांधी परिवार और कांग्रेस पूरी तरह से टूट गई, एक भी सीट नहीं जीत पाई। साल 2019 में तो गजब हो गया। स्मृति ईरानी ने गांधी परिवार के उत्तराधिकारी राहुल गांधी को पचपन हजार वोटों से हरा दिया। अमेठी के साथ गांधी परिवार की पहचान को खत्म कर दिया। अब बात करते हैं रायबरेली की। साल उन्नीस सौ बावन में रायबरेली लोकसभा संसदीय क्षेत्र बना था। तब से लेकर अब तक रायबरेली संसदीय क्षेत्र पर गांधी परिवार का दबदबा रहा है। केवल तीन लोकसभा चुनाव में कांग्रेस के प्रतिनिधि के तौर पर गांधी परिवार का सदस्य यहां से चुनाव हारा है। साल 2004, 2006, 2009, 2014, 2019 के लोकसभा चुनाव में भारतीय राजनीति और कांग्रेस में कई सारे उठापटक हुए, मगर उसके बावजूद भी Sonia Gandhi रायबरेली सीट से लगातार बम्पर वोट से चुनाव जीतती रहीं। जिस तरह की परेशानी राहुल गांधी को अमेठी में उठानी पड़ी, उसी तरह की परेशानी Sonia Gandhi को रायबरेली में उठानी पड़ी। साल 2004 से लेकर के 2014 के बीच कांग्रेस की अगुवाई में मिलीजुली सरकार थी और उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के अलावा क्षेत्रीय दलों की सरकार थी। इसलिए बार-बार Sonia Gandhi की तरफ से यह आरोप लगाया गया कि रायबरेली के लिए जो पैसा केंद्र से चलता है उसका सही इस्तेमाल रायबरेली के लिए नहीं हो पाता है। इसमें सबसे बड़े दोषी के तौर पर उत्तर प्रदेश की सरकार को कांग्रेस पार्टी की तरफ से खड़ा किया जाता रहा है। रायबरेली के वोटर बिजली, पानी, खाद, बीज की कमी की लगातार शिकायत करते रहे। जैसा कि रिवाज रहा है कि जब भी नेता को लगता है कि चुनाव नजदीक आ गए हैं तो वह जनता को रिझाने के लिए कई तरह की घोषणाएं करता है। यही काम साल 2014 के चुनाव से पहले Sonia Gandhi ने भी रायबरेली के लिए किया। सड़क, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट, नई railway line, FM radio station जैसे कई विकास की योजनाओं की यूपीए सरकार की तरफ से रायबरेली के लिए घोषणा की गई। मगर साल 2014 के बाद नरेंद्र मोदी का दौर शुरू हुआ। Sonia Gandhi की घोषणाएं महज घोषणाएं बनकर रह गई।
नरेंद्र मोदी ने भी साल 2017 के विधानसभा चुनाव से पहले रायबरेली के लिए कई सारी घोषणाएं की। नरेंद्र मोदी की घोषणाओं पर रायबरेली में कुछ ना कुछ काम भी हुआ, मगर उसके बावजूद भी लोकसभा साल 2019 का रायबरेली का चुनाव Sonia Gandhi ने जीत लिया। Sonia Gandhi अब यह फैसला कर चुकी हैं कि वह सक्रिय राजनीति में चुनाव के माध्यम से हिस्सेदारी नहीं लेंगी। तो अमेठी और रायबरेली में कांग्रेस की विरासत को देखते हुए, जो विरासत मैंने आपको बताया, चुनावी पंडित यह अटकलबाजी कर रहे हैं कि अमेठी से राहुल गांधी और रायबरेली से प्रियंका गांधी चुनाव लड़े तो बेहतर होगा। चुनावी विश्लेषकों की माने तो लोकसभा चुनाव के दो चरण बीत चुके हैं, मगर उसके बावजूद भी अगर अमेठी और रायबरेली से कांग्रेस के उम्मीदवारों की घोषणा नहीं हो रही है तो इसका मतलब है कि कांग्रेस अमेठी और रायबरेली में अपने विरासत को आगे बढ़ाने को लेकर के पूरी तरह से आश्वस्त नहीं है। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में जब राहुल गांधी ने अमेठी के अलावा केरल की वायनाड सीट से चुनाव लड़ने का फैसला किया तो उस वक्त भी राजनीतिक जानकारों ने कहना शुरू कर दिया था कि राहुल गांधी का यह कदम बहुत ही घातक कदम है, भविष्य की राजनीति को देखते हुए बहुत ही घातक कदम है। राहुल गांधी का यह कदम बताता है कि कांग्रेस ने चुनाव होने से पहले ही हार स्वीकार कर ली है। राहुल गांधी को संसद में भेजने के लिए वायनाड की सुरक्षित सीट को ले लिया है। हुआ भी बिल्कुल ऐसा। Smriti irani ने राहुल गांधी को पचपन हजार वोटों से हरा दिया। कांग्रेस की भी बहुत बुरी गति हुई। अगर चुनावी पंडित यह कह रहे हैं कि राहुल गांधी की छवि और व्यक्तित्व में बदलाव हुआ है तो उन्हें यह बात चुनाव जीत कर ही साबित करनी पड़ेगी। केरल की वायनाड सीट कांग्रेस के लिए सुरक्षित सीट है। वह सीट चुनावी राजनीति की दुनिया में राहुल गांधी की भाजपा के साथ वैचारिक लड़ाई का प्रतीक नहीं बनती है। यह बात कई सारे चुनावी राजनीतिक जानकारों का कहना है। राहुल गांधी वायनाड से भले जीत जाएं, मगर वह जीत कन्विंसिंग जीत नहीं कहलाएगी। अभी तक तो यही लग रहा है कि राहुल गांधी अमेठी से भाग रहे हैं। बनारस से आकर नरेंद्र मोदी इसलिए चुनाव नहीं लड़ते हैं ताकि वह बनारस जीत रहे हैं, बल्कि इसलिए चुनाव लड़ते हैं ताकि वह खुद को हिंदू हृदय सम्राट और हिंदू विरासत का प्रतिनिधि कहलवा सके। यह अपने आप में लोगों के बीच बहुत बड़ी धारणा वाली कहानी बनाने में बहुत ही कामयाब कहानी रच देती है। ऐसे में अगर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी कांग्रेस और रायबरेली की सीट से चुनाव भी नहीं लड़ते हैं तो ऐसा लगेगा कि वह कांग्रेस की विरासत को छोड़कर भाग रहे हैं, वह भागने वाले नेता बन रहे हैं। इसे लेकर के भाजपा कांग्रेस और राहुल गांधी के खिलाफ बहुत ज्यादा उटपटांग बातें बोलेगी जो राहुल गांधी और कांग्रेस के खिलाफ जाएगी। जहां तक बात है प्रियंका गांधी और रायबरेली की, तो इसे लेकर के भी वही धारणा है कि अगर प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ती हैं तो कांग्रेस के लिए बहुत बेहतर होगा। मगर प्रियंका गांधी को एक सहूलियत है कि प्रियंका गांधी कांग्रेस और भाजपा का रिश्ता ऐसा है कि प्रियंका गांधी कहीं से भी चुनाव लड़ें या चुनाव ना भी लड़े तो उसका उतना असर नहीं पड़ेगा। आपने भी देखा होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्रियंका गांधी पर कभी हमला नहीं करते हैं, वह लगातार राहुल गांधी पर ही हमला करते हैं। कहने का मतलब यह है कि जितना असर इस निर्णय का कि राहुल गांधी अमेठी से चुनाव नहीं लड़ रहे हैं कांग्रेस पर बुरा पड़ेगा, उतना असर रायबरेली की सीट पर प्रियंका गांधी चुनाव या लड़ें या ना लड़ें उसका असर नहीं पड़ेगा। अब देखने वाली बात है कि राहुल गांधी और कांग्रेस अमेठी के चुनाव को लेकर के क्या निर्णय लेते हैं। शुक्रिया।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।